अबारे इसा देसाओ क्यों होता हुआ क्या? सुजामल भाहिसा क्या होगा कुपर सुजामल को? शेहनशा ने अबे ये संदेशा देने के लिए बुलवाया था कि मेवार्ट में सुजामल भाहिसा ने मुगलों पर आकर्मन कर दिया था और उसमें जोद्धा, शेहनशा के दो सम्भंधी वीरकथी को प्राब्थ हो गए और अब शेइनशा प्रदिशो तेरा जाते है, वो सुझाबल बाथ सा को तंड़ तेरा जाते हो तुम तो जाती हो रामोधी शेहनशा के तंड का क्या अर्थ होता है, रत के बने, रत तो आपसर पाकर कुवर सुजामर के लिए शमा मांग लीजेगा नहीं बोदी इस बार शेहनशा को समझाना संभाव होगा क्योंकि उन ऐसा लगता है कि उन लोगों पर पीट पीछे वार हो है ऐसा नहीं हो सकता राजवनशी कभी पीट के पीछे प्रहार नहीं करते पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर हमने तुम्हें पहले से कहा था कि हमारे हुकम के मिना ना कोई चोड़ी ना कोई तकेती फिर ऐसा क्यों हुआ गुस्ता की माफो हुजूर गुना हमारा नहीं है इस पेट का है और वैसे भी हुजूर की तरह हमें तनख्वा तो मिलती नहीं है इस मक्कार पेट को सुबा उटते ही भूग लग जाती है हुजूर इसे कुछ अश्रफियां दे दो हुजूर हमारे गिरों में दो सो डाकूं है और ये तो उटके मुँ में जीरा के बनाबर है हुजूर तुम्हे तुम्हे तुम्हारी मुह मांगी रखम मिल जाएगी लेकिन आज के बाद ना कोई दकैती ना कोई चोरी समझ गया इस पर नज़र लखना अगर कोई भी कलती कर रहे तो सट को कटम करते रहा वैसे इस बियाबान जंगल में क्या कर रहे हो अधम ये सवाल हम आप सभी पूछ सकते हैं तो जवाब ये है कि अब हमारे पास कुछ करने को तो है नहीं तो हमने सोचा क्यों ना अपने पुराने दोस्त की खवर लेली जाए लेकिन हमारे पास बहुत काम है शरीफ अधिन स आप तो ऐसे नाकारा गुमते रहोगे क्योंकि मेवाद की सुबेदारी आप से छीन लेगी हम चलते हैं अलविदा हाँ वो तो होना ही था मगर अभी अभी तुम से मालवा की सुबेदारी छीन कर पीर महम्मद को सौंप दी गई है एना खमोश तुम्हारे किसमत हमारे गु अब आप कर दीजिये वैसे आदम अपने नए सुबेदार की खिदमत जरा ठीक से करना कहीं इस ओहदे से भी हाथ ना दो बैट कर दो कर दो हम आपको शुक्री आदा करने आए हैं आखिर आपने इस इंतखाब में खड़े रहने का फैसला ले लिया हमें आपसे पूरी उमीद है कि आप इस हरम को वो जगे बना देंगी जहां पे सब के साथ इंसाफ होता हो या खुदा आस तक कभी ऐसा नहीं हुआ क्या नहीं हुआ हुजया आस तक हरम बेगम एक खास के हाथों की कटपुतली था सालों उन्होंने हरम पर हुकूमत भी की लेकिन कोई चूब भी नहीं कर सका बगर इस बार बेगमात ने ना केवल उनकी मुखालफात की बलकि खुले याम जोधा बेगम का साथ भी दे रही है आप सबने हमारा विश्वास किया इसके लिए बहुत धन्यवाद और सच कहें तो इस सब कुछ आप लोगों के सहीयों के कारणी सब्भव हो पा रहा है वरना अकिरे तो हम कुछ नहीं कर पाते प्रणाम शेच अपसे कुछ पूछना चाहेंगे जोधा बेगम हम जब भी अपसे मुखातिब होते होते हैं तो अपके होटो पर एक हलकी सी मुस्कराहट होती है हमें देखकर लेकिन आज ना चाहने कहाँ वो खुम से हो गई है कहीं ऐसा तो नहीं कि सुझावल के लिए हमारे फल्मान को लेकर अब हमसे ख़वा है ऐसा कुछ नहीं जन्चो आप तो अपना राज धर्म निभा रहे क्या करें कुछ कहा अपने तो आपकी जम्मेदारी होगे आपको अपनी जम्मेदारी पूरी करनी होगे फर्स करिए माननीजे अगर दो बेगमात हमारे लिए लड़ रही है तो आपको फैसला करना होगा कि उनमें कौनसे बेगमात हमारे साथ वग गुजारेगी जोधा बेगम हम हरम को केवल आपके रात्री निर्धारन के लिए नहीं समालेंगी जण्शक अच्छा हमें तो ऐसे ही लगता था क्या करें रुकए बेगम के अक्तियार में हमारी आदत कुछ खराब सी होगे है जोधा बेगम हमें लगता था हरम सिर्फ हमारे हराम और सहुलित के लिए है लेकर अब शायद सब कुछ बतलने वाला है क्योंकि अगर किसी बांदी आकनीज ने हमसे बात कर लिया हमारी तर देख पिलिया तो आप दो उसे सदात दे देंगी जोधा बेगम अच तक इस हरम में किसी भी हिंदु दासी को पूजा करने की सोतंतरता नहीं मिली परन्तु जोधा बेगम ने ये प्रयास प्रारम्भ किया अब हम अपने इश्ट को पूच सकते हैं धन्यवाद जोधा बेगम बहुत बहुत धन्यवाद कि मसीरी आलिया हुजूर बहुत बड़ी ख़र है क्या हो गया आसमान पड़ गया ऐसा ही समझे है करम के सारी हिंदु बांदियों के होजरे में उनकी भगवान के मूर्तिया मिनी है तुम्हों खुराब हो गया रेशम तुम्हारा बुगर्स तलतनत में किसी भी बांदी को यह हाक नहीं है चांती हुजूर लेकिन यही सच है खुदा कसम हमने अपनी आखों से देखा है यह कैसे हो सकता है जिसकी इतनी उम्मत हुई कि मुगर्स तलतनत के हरां के कारेकान उ से चलो खुदा खेर करें जोधा बेगम ऐसा कैसे कर सकती है हां हमने सोचा था कि वो नेक है इसलिए हमने उनके नाम की सिफारिश की मगर उन्होंने हरम की मालकिन औहदेदार बनने से पहले ही अपने मजब की हिमायते शुरू कर दी यह हरम के काईदों के खिलाफ है शैंच इन बेगमात और कनीजों ने आपकी होसला अवजाई की थी वही अब आपके खिलाफ होंगी बेचारी जोधा बेगम हमारी एक चाल भी सहन नहीं कर पाएगी झाल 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 झाल